पूर्व आईएएस अधिकारी वी कार्तिकेयन पांडियन औपचारिक रूप से ओडिशा की सत्तारूढ़ पार्टी बीजू जनता दल यानी BJD में शामिल हो गए हैं। उन्हें राज्य के सीएम नवीन पटनायक का करीबी भी माना जाता है। पांडियन राज्य के मुख्यमंत्री, राज्य के मंत्रियों, विधायकों और वरिष्ठ BJD नेताओं की उपस्थिति में पार्टी में शामिल हुए हैं। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि वी कार्तिकेयन कौन है, BJD में ये क्यों शामिल हुए और लोकसभा और राज्य विधानसभा चुनाव से पहले उनका BJD में शामिल होना क्यों खास है। वी कार्तिकेयन साल 2000 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। साल 2002 में कालाहांडी जिले के धर्मगढ़ में एसडीएम के रूप में पहली तैनाती हुई थी। इसके बाद साल 2005 में मयूरभंज जिले के जिलाधिकारी बनाए गए थे। 2007 में गंजम के कलेक्टर बने। 48 वर्षीय कार्तिकेयन राज्य के कई जिलों में जिलाधिकारी के रूप में काम कर चुके हैं। ऐसा माना जाता है कि इन्हीं वजह से वो सीएम नवीन पटनायक की नजरों में भी आ गए। कहा जाता है कि गंजम में अपने कार्यकाल के दौरान कार्तिकेयन सीएम के करीब आए और 2011 में उनके निजी सचिव बन गए। मुख्यमंत्री के निजी सचिव होने के अलावा पटनायक ने उन्हें सरकारी विभागों में कुछ परिवर्तनकारी पहलों को लागू करने के लिए 2019 में 5T सचिव की अतिरिक्त जिम्मेदारी भी दी। 5T के बारे में आपको आगे बताएंगे। इस साल अक्टूबर में आईएएस कार्तिकेयन ने सरकारी सेवा से वीआरएस लिया और अगले दिन राज्य सरकार ने उन्हें कैबिनेट मंत्री रैंक के साथ 5T यानी ट्रांसफेरिन, टीम वर्क, टेक्नोलॉजी, टाइम और ट्रांसफॉर्मेशन पहल और नवीन ओडिशा के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया। कार्तिकेयन की पत्नी सुजाता कार्तिकेयन भी एक आईएएस अधिकारी और उनकी बैचमेट है। ये मिशन शक्ति विभाग के आयुक्त के पद पर तैनात है। हाल ही में उन्हें उड़िया भाषा, साहित्य और संस्कृति विभाग में भी नियुक्त किया गया था। लेकिन सरकारी नौकरी कर रहे कार्तिकेयन BJD में क्यों शामिल हुए? कार्तिकेयन को राज्य में सबसे शक्तिशाली नौकरशाह माना जाता है। पिछले 10 सालों में कार्तिकेयन ने पटनायक सरकार के कई फैसलों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। जानकारी के अनुसार ओडिशा सरकार के प्रमुख कार्यक्रम मो सरकार भी कार्तिकेयन की पहल है। मो सरकार का उद्देश्य रैंडम फीडबैक तंत्र के माध्यम से सार्वजनिक कार्यालयों और पदाधिकारियों में व्यावसायिकता और निरंतर व्यवहार परिवर्तन लाना है, जो सरकार को सीधे नागरिकों से जोड़ता है। ओडिशा सरकार का कहना है कि इससे सरकार द्वारा नागरिकों को दी जाने वाली सेवाओं की बारीकी से जांच संभव हो गई है। जानकारों की माने तो कार्तिकेयन पिछले कुछ समय से पर्दे के पीछे रहकर सरकार और पार्टी का अपरोक्ष रूप से काम कर रहे थे। इस साल मार्च में कार्तिकेयन ने राज्य का दौरा करना भी शुरू कर दिया था, जो सितंबर में खत्म हुआ। छह महीने के दौरे में वो राज्य की सभी एक विधानसभा सीट पर गए और लोगों से मिलकर उनकी समस्याओं और सरकार की योजनाओं के बारे में चर्चा की। इसके अलावा वो राज्य के ऐतिहासिक पर्यटन स्थलों पर भी गए और वहां विकास कार्यों की समीक्षा की। राजनीतिक विश्लेषकों की माने तो कार्तिकेयन पूरे दौरे के दौरान एक राजनेता की तरह उभरे हैं। उन्होंने विभिन्न क्षेत्रों के लिए योजनाओं की घोषणा की और राजनीतिक नेताओं की तरह भाषण देकर नेता की भूमिका निभाई। अब कार्तिकेयन का पॉलिटिक्स और BJD में एंट्री अहम क्यों है, ये चर्चा कर लेते हैं। दरअसल वी कार्तिकेयन पांडियन को लोकसभा और राज्य विधानसभा चुनाव होने के चार पांच महीने पहले BJD में शामिल किया गया है। जानकारों की माने तो पार्टी और सरकार के कामों को चुनाव से पहले विस्तार करने और जनता के बीच ले जाने में पूर्व IAS की भूमिका अहम है। इसलिए पिछले कुछ महीनों से वो राज्य का दौरा कर रहे थे और जमीन पर BJD की स्थिति को लेकर भी काम किया है। BJD से जुड़े एक नेता ने कहा है कि कार्तिकेयन पांडियन लगातार ओडिशा के विकास के लिए काम कर रहे थे। उनके पार्टी में शामिल होने से BJD मजबूत होगी। वो सीएम के कई निर्णय में अहम भूमिका निभा रहे थे। उनकी विजन और काम करने का तरीका पार्टी के लिए लाभदायक होगा और संभव है कि उन्हें जल्द ही पार्टी में बड़ी भूमिका दी जाए। इस सवाल पर कि क्या वो BJD में नंबर दो पर रहेंगे, इस पर नेता ने कहा कि ये सीएम तय करेंगे, लेकिन ये सच है कि उनका कद पार्टी में बड़ा होगा। वो लंबे समय तक प्रशासनिक भूमिका निभा चुके हैं और कुछ समय से ओडिशा के विकास के लिए काम कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने सभी वरिष्ठ नेताओं की मौजूदगी में उन्हें पार्टी में शामिल कराया है। ऐसे में संकेत साफ है कि वो चुनाव में अहम भूमिका निभाएंगे। मीडिया से बातचीत में BJD सांसद पिनाकी मिश्रा ने कहा कि सीएम ने कार्तिकेयन से कहा है कि जिस तरह से उन्होंने पिछले तेरह चौदह सालों से उनके निजी सचिव के रूप में उनके साथ काम किया है, उसी तरह पार्टी और राज्य के लिए काम करें। सीएम ने कहा कि उनका पिछला प्रशासनिक और राजनीतिक अनुभव पार्टी के लिए फायदेमंद होगा। बता दें कि ओडिशा के कार्तिकेयन मूल रूप से तमिलनाडु से है, तो क्या उनके शामिल होने पर ओडिशा और BJD के नेता खुश है या नहीं, इस पर पिनाकी मिश्रा कहते हैं कि पार्टी में उनके शामिल होने से सभी वरिष्ठ नेता खुश हैं। कुछ जानकारों ने यह तक कह दिया कि पटनायक अपने स्वास्थ्य को लेकर गंभीर है, ऐसे में वो किसी को अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहते हैं। इसमें कार्तिकेयन सबसे फिट बैठते हैं। वो सीएम के विश्वास पात्र तो हैं ही, साथ ही उनके विजन को भी अच्छी तरह से समझते हैं। पिछले कुछ समय में पार्टी में हुए फैसलों में भी उनका ही हाथ है। पटनायक ने पार्टी में भी ऐसे संकेत दे दिए हैं कि पांडियन की भूमिका जल्द ही बड़ी होगी। हालांकि कार्तिकेयन विवादों में भी रहे हैं। इस साल जून में नौकरशाह से नेता बने दो लोगों ने राजनीतिक कार्यक्रमों में कार्तिकेयन की मौजूदगी के खिलाफ शिकायत की थी। 24 जून को अपराजिता सारंगी ने कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग में एक शिकायत दर्ज की, जिसमें कथित तौर पर राजनीतिक कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए कार्तिकेयन द्वारा अखिल भारतीय सेवा मानदंडों का उल्लंघन किया गया था।
इसी तरह की शिकायत कुछ दिन बाद पूर्व मुख्य सचिव विजय कुमार पटनायक, जो अब वरिष्ठ कांग्रेस नेता है, उन्होंने भी दर्ज कराई थी। डीओपीटी ने ओडिशा के मुख्य सचिव से इस मामले पर स्पष्टीकरण देने को कहा था।